हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है चिढ़। कविता कपड़े धोने के लिए जा रही थी, तभी उसके फ़ोन की घंटी बजी। उसने फ़ोन उठाया तो उसकी मम्मी के पड़ोस में रहने वाली आंटी का फ़ोन था। वह कहने लगी, बेटा जल्दी से हॉस्पिटल आ जाओ, मैं तुम्हें एड्रेस भेज रही हूँ। तुम्हारी माँ बेहोश होकर घर के आंगन में गिर पड़ी थी, तो हम लोग उन्हें अस्पताल लेकर आए हैं। कविता के हाथों से कपड़े छूटकर गिर पड़े। उसकी आंखों में आंसू आ गए और उसके हाथ पैर ठंडे पड़ने लगे। वह कांपती हुई आवाज़ में बोली, आंटी मम्मी ठीक तो है ना? वह बोली, हाँ बेटा, डर वाली कोई बात नहीं है, तुम जल्दी से हॉस्पिटल आ जाओ। कविता ने तुरंत ही कांपते हाथों से अपने पति पंकज को फ़ोन किया तो वह ऑफिस से छुट्टी लेकर घर आ गया और तुरंत ही अपनी पत्नी को लेकर अस्पताल पहुंचा। वह लोग उन्हें एक छोटे से सरकारी अस्पताल में लेकर आए थे। अभी भी उनकी तबीयत कुछ खास ठीक नहीं लग रही थी, तो पंकज ने तुरंत ही अपनी सास को एक बहुत बढ़िया प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया, जहां पर उनका इलाज अच्छे से होने लगा। उनके सिर में थोड़ी चोट भी लग गई थी और डॉक्टर ने बताया था कि बीपी लो होने की वजह से उन्हें चक्कर आए थे। उन्हें अस्पताल में डॉक्टर की निगरानी में तीन चार दिनों तक रहना था। ऐसे समय में अब कविता और पंकज उन्हें संभालने वाले थे, क्योंकि कविता के भैया भाभी ऑफिस के काम से अमेरिका गए हुए थे। दोनों एक साथ एक ही ऑफिस में काम करते थे और एक सप्ताह के लिए दोनों को ही काम पर जाना पड़ा था। अब उन्हें क्या पता था कि उनके पीठ पीछे ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। कविता ने अपने भैया को फ़ोन पर सारी बातें बताते हुए कहा कि आप लोग जल्दी से काम ख़त्म करके आइए, यहाँ की चिंता बिल्कुल भी मत करिए, हम सब कुछ संभाल लेंगे। जब कविता की सास को पता चला कि उनके बेटे ने अपनी सास को महंगे हॉस्पिटल में एडमिट करवाया है तो वह जल भुनकर खाक हो गईं। रात भर उनका बेटा और बहू दोनों हॉस्पिटल में ही थे। सुबह सवेरे जब उनकी बहू घर आई तो सास ताना मारते हुए कहने लगी, सुबह की चाय भी नहीं मिली मुझे, तुम तो माँ को देखने के चक्कर में अपनी सास के प्रति फर्ज ही नहीं निभा रही हो। कविता हैरान रह गई क्योंकि उसकी शादी को सात महीने हो चुके थे और अभी तक उसने अपने सारे फर्ज बखूबी निभाए थे। खैर, उसने सास के ताने को नज़रअंदाज किया और रसोई में काम करने के लिए घुस गई। नाश्ता बन जाने के बाद उसने सास से कहा, मम्मी जी नाश्ता बन गया है, आप खा लीजिए, तब तक मैं नहा लेती हूँ। उसकी सास कहने लगी, बहू अभी मैं नाश्ता नहीं करूँगी, मैं तो समय पर ही नाश्ता करूँगी, अभी तो मैं न्यूज़ देख रही हूँ। कविता जल्दी जल्दी घर के बाकी के काम निपटाने लगी क्योंकि उसे फिर से तैयार होकर अस्पताल भी जाना था। जब सारा काम निपट गया और वह हॉस्पिटल जाने लगी तब उसकी सास कहने लगी, बहू मेरे लिए गर्मा गर्म पराठे बना दो। कविता हॉल में आई और कहने लगी, मम्मी जी नाश्ता तैयार है तो और पराठे क्यों बनाने हैं, मुझे हॉस्पिटल जाने के लिए देर हो रही है। उसकी सास गुस्से में बोली, बहू एक तो मेरे बेटे ने तुम्हारी कंगाल माँ को इतने महंगे अस्पताल में एडमिट करवाया है, तुम माँ से मिलने थोड़ी देर के बाद जाओगी तो वह मर नहीं जाएंगी। दो घंटे पहले बनाए हुए पराठे बासी होते हैं, पहले मुझे गर्म नाश्ता बना कर दो।
सास के नखरे देखकर बहू का चेहरा गुस्से से लाल हो उठा। फिर उसने कठोर स्वर में कहा, मम्मी जी, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि दो घंटे पहले बनाया हुआ नाश्ता बासी हो गया है तो एक काम करिए, अपने लिए ताज़ा और गर्म खाना खुद से बना लीजिए। मुझे हॉस्पिटल जाने के लिए देर हो रही है। वैसे भी वहाँ पर पंकज अकेले हैं, उन्हें भी घर आकर थोड़ा आराम करना है, इसलिए अब मैं हॉस्पिटल में जाकर रहूँगी। सुबह से आपकी फरमाइश पूरी करते करते वैसे भी मुझे बहुत देर हो चुकी है। उसकी सास गुस्से में बोली, तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर तो है? तुम मुझसे ऐसे लहजे में बात कैसे कर सकती हो? अभी मैं मना कर दूंगी ना तो मेरे बेटे की इतनी हिम्मत नहीं है कि वह तुम्हारी माँ का इलाज करवाए। तुम लोग माँ बेटी अकेले परेशान होकर भटकती रहना, तब तुम्हें समझ में आएगा। तुम इस घर में रहती हो तो सबसे पहले तुम्हारा फर्ज यह बनता है कि तुम मेरी भूख प्यास के बारे में सोचो। कविता हैरानी से बोली, मम्मी जी, मैंने आपके बारे में कब नहीं सोचा। मेरी माँ वहाँ हॉस्पिटल में एडमिट हैं, फिर भी मैं दोनों समय का खाना खुद बना रही हूँ। आप तो मेरी कोई मदद भी नहीं करती हैं और ना ही आपसे मुझे किसी मदद की उम्मीद है। मैं बस इतना ही चाहती हूँ कि अगर मैं आपके प्रति हर फ़र्ज़ निभा रही हूँ तो मुझे माँ के प्रति भी फ़र्ज़ निभाने से कोई ना रोके। और यह जो आप बेतुकी बात कर रही हैं कि दो घंटे पहले बना हुआ पराठा बासी हो गया है, वह कोई भी सुनेगा ना तो आपको ही गलत बोलेगा। वैसे भी मैंने नाश्ता समय से तैयार कर दिया था, आपने नहीं खाया तो यह आपकी गलती है, मेरी नहीं। इतना कहकर उसने खाने का डिब्बा झोले में डाला और अपना पर्स उठाकर तेज कदमों के साथ घर से बाहर निकल गई। उसकी सास को काफ़ी तेज गुस्सा आ रहा था। अब जितना तमाशा उन्हें करना था वह तो कर चुकी थी, इसलिए वह रसोई में गई और चुपचाप पराठा और सब्जी लेकर नाश्ता करने लगी। एक घंटे के बाद उनका बेटा पंकज थका हारा घर आया। वह नहाने के लिए बाथरूम में जा रहा था, तभी उसकी माँ बीच में आकर खड़ी हो गई और कहने लगी, बेटा अपनी पत्नी को जरा काबू में रखना सीख। तू उसकी माँ के लिए कितना कुछ कर रहा है और वह तेरी माँ को बासी खाना खिला रही है। यह सुनकर पंकज स्तब्ध सा खड़ा रह गया। वह कहने लगा, माँ रात भर कविता वहाँ जागने के बाद सुबह सवेरे घर आकर सब कुछ बनाकर लेकर गई है, फिर आपको उसने बासी खाना कैसे दे दिया? तब उसकी माँ गुस्से में कहने लगी, मुझे क्या पता, वह तो मेरे लिए बासी खाना ही रख कर गई थी। जब मैंने उसे गर्म खाना बनाने के लिए कहा तो वह मुझे ही चार बातें सुनाकर यहाँ से चली गई। पंकज अपना सिर पकड़कर कहने लगा, माँ मेरे सिर में काफ़ी दर्द हो रहा है, हम इस बारे में बाद में बात करते हैं। इतना कहकर वह बाथरूम में चला गया। फिर नहा धोकर खाना खाने के बाद जब उसका मन थोड़ा अच्छा हुआ तो उसने फ़ोन लगाकर अपनी पत्नी से बात की और पूछने लगा कि तुमने माँ को बासी खाना दिया था क्या? माँ शिकायत कर रही थी। इस बात से कविता हैरान ही रह गई। वह कहने लगी, मम्मी जी जब तक मुझे सुना रही थी कि मैं बासी खाना नहीं खाऊंगी तब तक तो मुझे हैरानी हो ही रही थी, लेकिन गजब बात है कि उन्होंने तुमसे भी मेरी शिकायत कर दी। देखो वह खाना बासी नहीं था, मैंने सुबह सवेरे ही जाकर वह खाना बनाया था, लेकिन मम्मी जी का कहना था कि दो घंटे पहले बने हुए पराठे बासी होते हैं। मेरे पास इतना ज़्यादा समय नहीं था कि फिर से उनके लिए गर्मा गर्म नाश्ता बनाऊं।
इसलिए मैंने उनके लिए फिर से नाश्ता नहीं बनाया। अब तुम बताओ, क्या तुम्हें भी ऐसा लगता है कि दो घंटे पहले बना हुआ नाश्ता बासी होता है? और अगर तुम्हें मेरी बातों पर भरोसा ना हो तो मैं एक वॉइस रिकॉर्डिंग भेजती हूँ, उसे सुनकर तुम्हें सब समझ में आ जाएगा, क्योंकि मैंने अपनी और अम्मा जी की बातचीत रिकॉर्ड कर ली थी। इतना कहकर उसने फ़ोन काट दिया और थोड़ी देर के बाद पति के मोबाइल पर वह वॉइस मैसेज भी भेज दिया। सारी बातें सुनने के बाद पंकज को समझ में आ चुका था कि उसकी माँ कितनी गलत हैं। वह अपनी माँ के पास जाकर बोला, माँ तुम दो घंटे पहले बने हुए पराठे को बासी खाना बोल रही हो। यहाँ न जाने कितने ही लोग ऐसे हैं जो सुबह सवेरे उठकर खाना बनाते हैं और वही खाना लंच में लेकर जाते हैं। तब क्या वह बासी खाना लंच में खाते हैं? बासी खाना क्या होता है यह तुम्हें कहाँ पता है? वह मजदूर जिन्हें दो वक्त की रोटी नसीब नहीं होती है, उनसे पूछो कि बासी खाना क्या होता है, जब वह रात की रखी हुई रोटियां सुबह अचार के साथ खाकर काम पर निकल जाते हैं। उनसे पूछो कि बासी रोटियां क्या होती हैं। इतना कहकर पंकज गुस्से में अपने कमरे में चला गया, क्योंकि उसे ऑफिस के लिए भी निकलना था। ऐसे मुश्किल समय में वह और उसकी पत्नी मिलकर सब कुछ बड़ी मुश्किल से संभाल रहे थे और ऊपर से घर में माँ का सहयोग भी नहीं मिल रहा था। खैर, पंकज और कविता ने मिलकर वह मुश्किल समय भी काट लिया था। सप्ताह भर के अंदर ही कविता के भैया भाभी भी अमेरिका से आ गए थे। तो उन लोगों को भी अब थोड़ा आराम मिलने लगा था। बाकी परिवार तो वही होता है जो मुश्किल परिस्थिति में एक दूसरे का साथ दे। लेकिन कविता की सास को लगता था जैसे दामाद ने अपनी सास के लिए थोड़ा बहुत कुछ कर दिया तो उसने बहुत बड़ा एहसान किया है। खैर, धीरे धीरे वक्त बीता। एक रात अचानक से कविता की सास के सीने में दर्द होने लगा। आनन फानन में उन्हें अस्पताल लेकर जाने पर पता चला कि तुरंत ही उनके हार्ट की सर्जरी करनी पड़ेगी। सर्जरी में काफ़ी खर्च होने वाला था। तुरंत ही पंकज इतने सारे रुपयों का इंतजाम नहीं कर पा रहा था। वह काफ़ी परेशान था। जब कविता के भाई को यह बात पता चली तो उसने तुरंत ही पंकज के अकाउंट में रुपये ट्रांसफ़र कर दिए ताकि तुरंत ही कविता की सास का ऑपरेशन हो पाए। मुश्किल समय में आखिर अपने ही काम आए थे। कविता की सास का ऑपरेशन सफलतापूर्वक हो चुका था। जब वह ठीक हो गई और उन्हें पता चला कि बहू के भाई ने उन लोगों की कितनी मदद की है, तब उनका सर शर्मिंदगी से झुक गया। जब उनका बेटा अपनी सास के लिए थोड़ा बहुत भाग दौड़ कर रहा था और शुरुआत में उसने अपनी सास के लिए थोड़े बहुत खर्च संभाल लिए थे, तब उन्हें बहुत चिढ़ मची थी कि वह उन लोगों की इतनी मदद क्यों कर रहा है। लेकिन आज जब उन लोगों ने मुश्किल वक्त में मदद की थी, तब जाकर कविता की सास को समझ में आया था कि असल में रिश्ते निभाना किसे कहते हैं। सुख में तो हर कोई शामिल होने के लिए दौड़ पड़ता है, लेकिन जो रिश्ते दुख में साथ निभाते हैं, असल में सच्चे रिश्ते तो वही होते हैं। कविता की सास ने अपने बुरे व्यवहार के लिए अपने बहू से माफ़ी मांगी और मन ही मन खुद से वादा किया कि आगे भविष्य में कभी भी अब वह किसी के लिए भी मन में दुर्भावना नहीं रखेगी और जितना संभव हो सकेगा उतना तकलीफ में घिरे इंसान की मदद करने में सहयोग करेंगी। आशा करती हूँ दोस्तों, आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।